बोली श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, सतगुरु महाराज जी की जय, पन्ना धामी की जय, सब सुंदर साथी की जय। बोली श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आप सभी सुंदर साथ जी की धाम हृदय में विराजे। shri raj श्यामा जी के चरणों में शत शत नमन। सुंदर साथ जी, आप श्री राजी श्यामा जी की मेहर से श्री परिक्रमा ग्रंथ की नूरी शोभा को दिल में लेने का प्रयास कर रहे हैं। सदगुरु महाराज श्री जवाहर दास जी जो वाणी मर्मज्ञ हैं, चशनी सम्राट हैं, और उनकी ये टीका, उन टीका के प्रकाश में श्री परिक्रमा की उन शोभा को समझने का प्रयास कर रहे हैं। प्रकरण नंबर तेरह चल रहा है अभी अपना, और चौपाई नंबर आज करना है फिफ्टी टू से। बढ़िया ऊंची आसमान लो और खूबी देत अति जोर, जोर जवेर अति झलकत, किनार दो सीधी दो। किनार दो सीधी दो। दो सीढ़ियों के सिरे पर दो दरवाजे बुजरक, दो तरफों दो दीवालें शोभित वाही माफा। श्री पुखराज पहाड़, कल उनके आठ पहाड़ों का वर्णन हुआ, आठ पेड़ों का वर्णन हुआ, उन वर्णन को भी एक बार दोहराते हैं। कल हमने जाना कि पांच आधार स्तंभ, पुखराज के पांच पेड़ तो ये हुए, छठा पेड़ पुखराजी ताल, छह पेड़ ये हुए और दो पेड़ हैं ये घाटियां, ऊंची अत्यंत घाटियां। जैसे इस चौपाई में हमने कल देखा, बढ़िया ऊंची आसमान लो और खूबी देत अति जोर, जोर जबेर अति झलकत, किनार दो सीधी दो। अब कुछ इस दुनिया की पिक्चर से ही ये शोभा देखने का प्रयास करते हैं। ये देखिए उतरती सीढ़ियां, ये शोभा यहाँ की एक पिक्चर की छोटी सी, तो वो जो हजार भोम ऊपर से सीढ़ियां उतर रही हैं, हजार भोम, एक एक भोम में सीढ़ियों का रंग बदलता हुआ, उनकी शोभा, उनमें बड़ी बड़ी सीढ़ियां, दोनों ओर रेलिंग की जगह वहां पर मोहलातों की शोभा है और उसके दोनों ओर ऊंचे अत्यंत वृक्ष है।
महावन के हजार भोम ऊंचे वृक्ष और उनके बीच में से उतरती सीढ़ियां एक घाटी का ही, एक सुंदर मनोरम घाटी का ही दृश्य उपस्थित करती हैं और इन सीढ़ियों से बड़े बड़े हाथियों का ऊपर को जाना। ये देखिए बड़े चांदे का भी अपने को इसमें प्रतिरूप मिल गया और दोनों तरफ ऊंचे अत्यंत वृक्ष। तो वहां तो महावन के वृक्ष होंगे जिनकी एक भूमि में अपने को तना, उनकी डालियों का विस्तार नजर आ रहा है। ऊपरा ऊपर ये वृक्ष भी महल माफक। हम यहाँ सीढ़ियों पर हैं और इन वृक्षों की तरफ देख रहे हैं, ऊंचे अत्यंत। मान लीजिए हम पांचवी हास पे ही हैं, यानी हम पांचवी हास की सीढ़ी पर ही हैं, ज़मीन से पांच भूम ऊपर है, लेकिन ये सीढ़ियां हैं हजार भूम ऊपर। तो भूम दर भूम अपने को फूलों के महल नजर आएंगे, यहाँ पर फूलों की मोहलातें नजर आएंगी। इसमें एक धाम सुषमा में नक्शा है, वो निकालती हूँ। हम सीढ़ियों पे हैं, सीढ़ियों के दोनों ओर वृक्ष ऐसे भूम दर भूम उनके महल बनते हुए, उनके मेहराबी द्वार कई रंगों नगों में झिलमिलाते, प्रत्येक भूमि में शोभा बदलती और साम सामी शोभा, सामने उस हास में सीढ़ियों की भी वैसी शोभा हो। मान लीजिए अपन दसवें हास में है, दस भूम ऊंचाई पर है, तो दाएं बाएं जब दस भूम ऊंचाई पर उन महावन के वृक्षों की शोभा देखें, जैसे ये दसवीं भूम की ऊंचाई है, तो यहाँ पर भी पूरी शोभा, अगर सीढ़ी की स्वर्ण में है तो यहाँ भी स्वर्ण में, सीढ़ी की माणिक रंग में है तो यहाँ भी माणिक रंग में। तो साम सामी झलकार एक सुंदर शोभा को हम महसूस करें कि जब हम सीढ़ियां चढ़ रहे हैं तो दोनों ओर महाबिलंद वृक्ष है। ये देखिए यहाँ पर भी अपने को ये ऊंचे वृक्ष नजर आ रहे हैं, ये देखिए। और यहाँ दिहोरिया, उनपे कलश, ध्वजा, पताका, भूम दर भूम जो मोहलातें आई हैं, इन मोहलातों को यहाँ से देखें। ये सीढ़ियां चढ़ रही हैं बीच में और दोनों तरफ मोहल चल रहे हैं। पहले हाथ में एक भूम, दूसरे हाथ में दो भूम, तीसरे हाथ में तीन भूम, चौथे में चार, पांचवे में पांच, ऐसे जैसे जैसे जिस सांस में जा रहे हैं माहौल उतनी भूम के होते जा रहे हैं। तो हम पुखराज के उन बड़े दरवाजे से बैठ के इसको देखेंगे तो ये मोहलों की उतरती हजार सीढ़ियां और प्रत्येक मोहल की चांदनी पर छह छह ध्योरियां, उनकी कलश, ध्वजा, पताका।
और उनमें घुंघरियों की शोभा और बीच में चढ़ती ये सीढ़ियां, और इन सीढ़ियों के बीच में चांदों की भी अति सुंदर शोभा आती हुई। तो इस तरह से सीढ़ियों की प्यारी शोभा। झंडे, कलश, पूरी क्या सुंदर समा। और आसमान से हम देखें तो दोनों तरफ हजार भूम के वृक्ष और उसके बीच में उतरती हुई ये सीढ़ियां। दो सीढ़ियों के सिरे पर दो ही दरवाजे बुजरक, दो तरफों दो दीवालें शोभित वाही माफक। उत्तर पश्चिम दोनों सीढ़ियों के सिरे पे दो बड़े द्वार है। चारों दिशाओं में बड़े द्वार आए ना, जिनकी पांच भूम बराबर एक ही भूम हो गई। तो वो दर, सीढ़ियां उन दरवाजों के ठीक सन्मुख लगती हुई जैसे हम देखते हैं, क्योंकि सीढ़ियों के वर्णन के लिए अपने को बार बार धाम दरवाजे की ओर जाना होगा, क्योंकि सीढ़ियों का वर्णन वही अच्छे से दिया है कि हमने सौ सीढ़ी बीस चांदे चढ़े, आखिरी चांदे पे हैं, वहां से एक स्टेप चढ़ के हम दो मंदिर की चौक में जाते हैं और सामने अपना धाम दरवाजा। ऐसे इन सीढ़ियों में हम देखेंगे कि जब हम सीढ़ियां पूरी चढ़ लेंगे तो लास्ट वाला जो 200 कोसी एक चांदा आया है, कल हमने प्रत्येक हाथ में देखा ना, एक नक्शा निकालती हूँ। ये एक हाथ की शोभा है कि लास्ट में सीढ़ियां चढ़कर लास्ट में एक 200 कोसी चांदा आता है, लास्ट में एक 200 कोसी चांदा आता है। तो सबसे लास्ट जब हम स्टेप पे चढ़ेंगे तो हम इस चांदे पे होंगे। यहाँ से तीन एक सीढ़ी चढ़कर ऊपर आएंगे तो 100 कोस का लंबा चौड़ा चौक होगा और सामने अपना बड़ा दरवाजा होगा और दाएं बाएं चबूतरे होंगे और चबूतरों के ठीक सामने अपने ये सीढ़ियों के दोनों ओर वाले माहौल होंगे। तो इस तरह से शोभा कि दो सीढ़ियों के सिरे पे दो ही दरवाजे बुजुर्ग, चांदनी पर जो बुजुर्ग दरवाजे आए हैं चारों दिशाओं में, उसमें पश्चिम और उत्तर दोनों तरफ दो दरवाजे, दो तरफ दो दीवालें। अब सीढ़ियों की ओर देखते हैं तो सीढ़ियों की दोनों तरफ दो दीवालें हैं और उनमें प्रत्येक हाथ में छह छह, दोनों तरफ हम देखेंगे तो छह छह हजार वो है देवरिया मोहल्लाते। ये देखो यहाँ से वापस देखते हैं, ये बीच में सीढ़ियां चढ़ती हुई हजार भूम की मोहलात यहाँ, हजार भूम की मोहलात यहाँ, प्रत्येक मोहलात पे छह छह देवरी। तो इस तरफ छह हजार देवरी हो गई, छह हजार देवरी इस तरफ हो गई, तो टोटल बारह हजार देवरी की बात आती है।
ये देखिए यहाँ दो हाथ दिखाया ना, छह ध्योरी एक हाथ में, तो हजार हाथ में हुई छह हजार ध्योरी, इधर भी छह हजार ध्योरी, तो टोटल बारह हजार ध्योरी। दो तरफ दो दीवारें शोभित वाही माफक। उत्तर पश्चिम दोनों सीढ़ियों के सिरे पर दो बड़े द्वार हैं। हमने सीढ़ियां चढ़ी और सीढ़ियां चढ़ते ही हम बड़े द्वार के सन्मुख पहुंचे। इन पिक्चर से भी देखें, ये सीढ़ियां बड़े द्वार पे जाकर ही पहुंच रही है। ये देखिए सीधा अपने को एक दरवाजे तक पहुंचाती हुई। अब इन नक्शों में हम देखें सीढ़ियां कहाँ पहुंचा रही हैं। ये देखिए ये सीढ़ियां इन बड़े दरवाजे तक अपने को पहुंचाती हुई और सीढ़ियों के दोनों ओर मोहलाते। कितना प्यारा क्रम चलता है कि हम पहले हाथ की सीढ़ी देख रहे हैं तो दोनों तरफ एक भूम की ही मोहलात है। दूसरे हाथ में आ गए अब हम तो दूसरे हाथ में दो भूम की मोहलातें दाईं तरफ, तीसरे हाथ में तीन भूम की मोहलातें दाईं तरफ, और उन मोहलातों की चांदनी के ऊपर छह छह दिहुरियां दोनों तरफ। तो हजार हाथों में हजार मोहलातों की स्टेप्स हो गई। अगर भूम दर भूम अगर हम मोहलातों की सीढ़ियां गिनते हैं तो वो हजार सीढ़ियां हैं और उनकी चांदनी पर छह छह दिहुरियां दोनों तरफ, तो टोटल बारह हजार दिहुरियां। दोए द्वार इत ओर है, इत चांदनी चार द्वार, सो चारों तरफों जगमगे शोभा अलेखी अपार। अब इन सीढ़ियों के दो द्वारों के अतिरिक्त दो बड़े दरवाजे हजार हाथ चांदनी पर और हैं। चांदनी पर चारों दिशाओं में चार द्वार हैं, चारों ओर से प्रकाश करते हुए ये द्वार जगमगा रहे हैं जो अवर्णनीय है। अब हम इधर देखें, दो दरवाजे पश्चिम और उत्तर। हम इन हजार हाथ चांदनी पर हैं, अपनी चारों दिशाओं में चार दरवाजे हैं, जिनकी एक ही भूमि में दाएं बाएं हजार हाथ मोलातों की पांचों भूमि नजर आ रही हैं। हम इन दरवाजे के चौक में हैं तो दाएं देखेंगे तो पांच भूम के महल, इधर देखेंगे तो पांच भूम के महल अपने को पूरे नजर आ रहे हैं। अब हम पश्चिम दरवाजे से बाहर निकले या उत्तर दरवाजे से बाहर निकले, दरवाजे से बाहर निकले, चौक में आए, सौ कोस के लंबे चौड़े चौक में, और सामने अपने को उतरती सीढ़ियां। सौ कोस की चौक से हम एक सीढ़ी उतर के आएंगे दो सौ कोसी चांदे पर, और उसके बाद ऊंची अत्यंत सीढ़ियां उतर रही हैं और सीढ़ियों के दोनों ओर महावन के वृक्ष हैं, अनेक रंगों में झिलमिलाते हुए ऊपरा ऊपर उनकी मोहलातें बन रही हैं। और एक मोहलात कब संपूर्ण होती है? जब घेर के थंब की हार आती है, उन थंबों की हार में हिंडोले।
और महावन है तो आपको उनके बीच बीच में नहरें, चबच्चे सब नजर आएगा। जल की शोभा भी ऊपरा ऊपर कई स्थानों पर नजर आएगी। कहीं उन वृक्ष के तने में से जल का झरना बैठा हुआ, कहीं जहाँ आड़ी खड़ी गलियां कट रही हैं उसके मध्य अपने को एक फाउंटेन, एक फवारा चलता हुआ। तो जितने दिल में शोभा बैठे जल की शोभा भी हो सकती है। तो दो तरफ तो अपने पास सीढ़ियां हो गई। अब इन सीढ़ियों पे यहाँ पे खड़े हैं, पहले तो वो उतरती सीढ़ियां देखिए कितनी विशालता से वो सीढ़ियां उतर रही हैं। थोड़ी सी विशालता दिल में बैठाने के लिए हम ये लेवे कि कैसे सीढ़ियां उतरती हुई अपने को नजर आ रही है। ये देखिए बीच बीच में चांदे, दोनों तरफ महल बराबर नीचे उतर रहे हैं। महलों के दोनों तरफ देखेंगे तो वृक्षों की सुंदर शोभा, भूम दर भूम वृक्ष की मोहलातें। तो दो दिशाओं में तो अपने को ये नजर आ रहा है। अब हम दक्षिण तरफ वाले दरवाजे से बाहर जाएं तो वहां पर दक्षिण तरफ और तो कोई शोभा है नहीं, वहां पर महावन है। तो महावन ने मिलान कर लिया है, लेकिन वहां पर भी एक आंकड़ी है जो दरवाजे के ठीक सामने नहर आई है दक्षिण दिशा की। उन जगह जैसे हम इधर से देखिए कि ये मान लेवे अपन दक्षिण दिशा है, दक्षिण दिशा नहीं है पर एक बार समझने के लिए अपन मान लेवे कि ये दक्षिण दिशा है। अब दक्षिण दिशा में एक दक्षिण दिशा में एक नहर का वर्णन है। यहाँ पे ये नहर आ गई, ये नहर आ गई यहाँ पर कि हम लाल चबूतरे वाली यानी रंग महल की उत्तर दिशा में है। पचास सांस है, पच्चीस सांस एक तरफ छोड़ो, पच्चीस सांस एक तरफ छोड़ो, बिल्कुल मध्य से वृक्षों के बीच में से होते हुए आगे बढ़ो। वृक्षों की नूरी शोभा से दाएं बाएं वृक्ष हैं, सुंदर रोसे हैं, हम उनसे आगे बढ़ रहे हैं। बड़ों वन को हमने जैसे ही पार किया, लाल चबूतरे के आगे आए बड़ों वन को जैसे ही पार करेंगे अपने को ये नहर मिल जाएगी। और इन नहर के दोनों ओर पहले तो आएगी पुखराजी रोस, उसके बाद आएंगे महावन के वृक्ष। तो जो महावन के वृक्ष है वो पुखराजी रोस को नहीं उलंघ सकते। तो जब हम यहाँ पर बैठे हैं, हम इस वाले दक्षिण दिशा वाले दरवाजे पर बैठे हैं, दाएं बाएं चबूतरों पर बैठे हैं, तो यहाँ से अपने को नहर के नजारे नजर आएंगे। और ये नहर ऐसी है, परम धाम में जमुना जी के माफक कोई और नहर नहीं है जहाँ जमुना की तरह जल रोस आई हो, जमुना जी की तरह पाल आई हो, आगे वन रोस आई हो, वृक्ष आए हो। क्योंकि जमुना जी की पाल परम धाम की जमीन से छह सीढ़ी ऊंची हो जाती है। तीन सीढ़ी ऊंची तो वन रोस ही हो गई, वन रोस से तीन सीढ़ी ऊंची जमुना जी की पाल।
तो ठीक ऐसे यहाँ पर भी ये जो नहर आई है, ये नहर, नहर के दाएं बाएं जल रोस, जल रोस या वन रोस एक लेवल में होती है, तो वो जमुना जी वो, वो परम धाम की जमीन से तीन सीढ़ी ऊंची। अब जल रोस से भी तीन सीढ़ी ऊंची पाल, और पाल से तीन सीढ़ी नीचे वन रोस, और वन रोस से तीन सीढ़ी नीचे महावन की जमीन। तो यहाँ पर ये जो नहर आई है बिल्कुल जमुना जी की तरह शोभा लेती हुई, 200 कोस में नहर, दाएं बाएं रोसे, पाल और फिर वन रोस। लेकिन जब जैसे जमुना जी पे अपने को बता दिया माहौल, चबूतरे, छूटक देवरिया, तो हम ऊपर से देख रहे हैं तो जल का नूर, जल रोस का नूर, उन जल रोस पर छूटक देवरिया, पाल के ऊपर माहौल चबूतरे, और फिर पुखराजी रोस के वृक्ष जल चबूतरे तक छाया करते हुए, जैसा कि हम जमुना जी में देखते हैं। यहाँ भी अपने को पुलों की शोभा मिलेगी, क्योंकि काफी लंबी नहर है, पूरे मधुवन महावन को पार करती हुई हमें पुखराज पहुंचाती है। तो इसमें अनंत शोभा दक्षिण दिशा वाले दरवाजे से। अब हम आ जाए पूरब तरफ वाले दरवाजे पर। पूरब तरफ दरवाजे से जैसे ही हम बाहर निकलेंगे, रोस को पार करेंगे, आगे अपने को दहलान नजर आएगी, जिनमें चार नहरें तीन बैठके हैं, और ये नहरों के साथ साथ चले तो जल की चार धाराएं पुखराजी ताल में गिर रही हैं। तो ये चारों दिशाओं के दरवाजों की कितनी प्यारी शोभा। दुए द्वार इत और है, इत चांदनी चार द्वार, सो चारों तरफों जगमगे शोभा अलेखी अपार। कुर्ज दोए हर द्वार ने इत बड़े दरबार, सो तेज जोत नूर को कहो न जाए शुमार। चारों द्वारों के आगे द्वार, द्वार के दोनों ओर चबूतरे, चबूतरे गुर्ज रूप में कहे गए कि हम दरवाजे से बाहर निकले, दरवाजे के दाएं बाएं चबूतरे हैं, सौ सौ कोस के लंबे चौड़े। ये देखिए दरवाजे से बाहर निकले, चौक, चौक के दाएं बाएं जितना चौक उतने ही ये चबूतरे, सौ कोस के लंबे चौड़े। कितना विस्तार होगा सौ कोस के लंबे चौड़े चबूतरों का। चारों कोनों में विशाल थम, एक एक थम की इतनी विशालता दिल में लाने के लिए कही जाती है कि इसके अंदर माणिक पहाड़ समा जाए। तो चारों कोनों में एक माहौल नजर आ रहे हैं अपने को थंब रूप में। उन थंबों में दरवाजे होंगे, जाली द्वार होंगे, कितनी सुंदर शोभा होगी। फिर उतनी ही बुजुर्ग मेहराब, इलम से तो उन शोभा को हम फील करें कि कितनी विशालता होगी। तले गिलम, अनंत तरह की सिंहासन कुर्सियां, नूर से झिलमिलाती, हम आसमान की ऊंचाइयों में बैठे हैं इन चबूतरे पर।
तो यहाँ पर दरवाजे के दाएं बाएं ये जो चबूतरे हैं, ये भी चौरस चबूतरे हो गए, चौरस बुर्ज। फिर आगे यहाँ पर गोल बुर्ज, गोल बुर्जों की भी हमने शोभा देखी थी कि उनमें तीन दरवाजे हैं, तीनों दरवाजे कैसे झिलमिला रहे हैं। उन दरवाजों के भीतर जाते हैं तो अपने को त्रिपोलिया मिलता है, त्रिपोलिया पार करते हैं तो अपने को अंदर अष्टमेहराबी चबूतरे मिलते हैं। एक बार महाराज जी का नक्शा निकालते हैं इसमें। ये देखिए महाराज जी ने कितना प्यारा हाथों से बड़े दरवाजे का सीन दिया है। सौ कोस का बड़ा दरवाजा, दाएं बाएं सौ सौ कोस के चबूतरे। इन बड़े दरवाजे के सामने सीढ़ी, सीढ़ी की दाएं बाएं की अपने को देवरिया नजर आती हुई। अब ये चबूतरे भी गुर्ज माफक, फिर दो गुर्ज अपने ये लगते हुए, अभी छपाई में हमने देखा ना, ये देखिए गुर्ज दोए हर द्वार ने इत बड़े दरबार। ये बहुत बड़ा दरबार हो गया ना, बैठन का एक सुंदर स्थान। अब इसके दोनों ओर ये गुर्ज भी हैं। अब इस गुर्ज में तीन दरवाजे, कल हमने इसकी एक पिक्चर भी देखने का प्रयास किया था कि कैसे तीन दरवाजे यहाँ पर होते हुए, कितनी सुंदर आभा लिए वो तीन दरवाजे, एक विशाल गोल मेहराब, गोल गोलाई में सुंदर अपना वो हो गया। एक बार वो निकालने की भी कोशिश करती हूँ, अगर निकल जाते हैं तो। एग्जैक्टली वो तो नहीं, लेकिन अपन इस शोभा को देखें कि एक सुंदर बहुत बड़ी गोल दीवार हो, बहुत बड़ी गोल दीवार, और उसमें तीन दरवाजे। यहाँ पे दरवाजे बिल्कुल नजदीक नजदीक दिखा दिए, नजदीक नजदीक नहीं, थोड़ा स्पेस लेंगे। एक पूरब दिशा में आएगा दरवाजा, एक उत्तर दिशा में, एक दक्षिण दिशा में। तीन दरवाजे आएंगे यहाँ पर इन बुर्ज में। अब इन तीन दरवाजों को, एक एक दरवाजे की शोभा देखिए, देखो एक दरवाजा यहाँ आया, एक यहाँ, एक यहाँ, और फिर पूरी इन गोल दीवार में, बुश्र गोल दीवार में बेशुमार चित्राम है। सीढ़ियों की तरफ है तो उसी तरह की यहाँ पर शोभा नजर आती हुई, सीढ़ियां चढ़ते पशु पक्षी, कई सीढ़ियां चढ़ते बड़े बड़े हाथी, महाबिलंद हाथी, सुंदर पूरे सर्व श्रृंगार से सज्जित है। इन एक पिक्चर में ही हम देखते हैं कि हाथी कैसे सजे हुए, नेकलेस भी पहने हैं, क्राउन भी पहने हैं, सब कुछ पहना हुआ है। तो वो तो परम धाम के अपने हाथी हैं, धनी का ही स्वरूप है, तो उनकी शोभा भी धनी के माफक।
तो अब हम इसके अंदर आए तो अपने को दो थम की हर तीन गली मिली। अब इस गली से चल रहे हैं। अगर धाम दरवाजे के पास वाला गुर्ज है तो इधर की तरफ तो अपने को चबूतरा नजर नहीं आएगा, इस तरफ चबूतरे नजर आएंगे। बीच की गली पूरी खुली नजर आएगी। आगे बढ़ रहे हैं तो यहाँ तीन सीढ़ी मिली, फिर हम आ गए अष्टमेहराबी चबूतरे पर। भूम दर भूम छह छह भूमिका अष्टमेहराबी चबूतरों की आई है। और अगर तो हम जहाँ दो महल आपस में मिलते हैं उन गुर्जों में है तो वहां की शोभा देखो। जहाँ दो मोहलाते हजार हांस की है उनके बीच के गुर्जों में है तो बीच की गली से सीधा जा सकते हैं और दाएं बाएं अपने को ये चबूतरे नजर आएंगे। तो इस तरह से बड़े दरबार की इन गुर्जों की भी शोभा। गुर्ज दोए हर द्वार ने इत बड़े दरबार, सो तेज जोत नूर को कहो न जाए सुमार। चारों द्वारों के आगे प्रत्येक सामने दो दो गुर्ज आए हैं, नीचे चबूतरा ऊपर गुर्ज है। चारों ओर प्रकाश ही प्रकाश है जिसका वर्णन नहीं किया जा रहा। महाराज जी यहाँ चौरस गुर्ज की बात कर रहे हैं जो चबूतरा आया है कि उसके ऊपर चबूतरे की शोभा, ऊपर बिल्कुल चांदनी पर जाके देखेंगे तो उस पर कलश ध्वजा पताकाएं भी हैं, लेकिन उन चौरस चबूतरों की दोनों तरफ गोल गुर्ज भी हैं। ए जो गिरदवाई मोहल चांदनी, बीच मोहल गुर्ज हजार, जोत बीच आसमान की मावत नहीं छलकार। ए जो गिरदवाई मोहल चांदनी, बीच मोहल गुर्ज हजार। वापिस अपनी नजर पहुंचा रहे हैं हजार हांस चांदनी की मोहलातों की तरफ, इन मोहलातों की तरफ। ये जो अपनी हजार हांस चांदनी आई है इनमें ये हजार गुर्ज आए हैं। हजार गुर्ज हजार ही रंगों नगों में झिलमिलाते। एक गुर्ज से दूसरा गुर्ज देखे तो पहले से ज्यादा सुंदर। एक गुर्ज पूरा स्वर्णिम आभा में, हम दिल में विचारें तो एक पूरा स्वर्णिम आभा में झिलमिलाता हुआ और उसमें लाल मनिया जड़ी हुई और उसमें जो सोने के कमाड़ आए उन सोने के कमाड़ों में भी लाल मनियों का जड़ा और दीवार पर भी सुंदर चित्रामन। पूर्व दिशा में है तो वो चित्रामन में अपने को उन चार धाराओं के दर्शन, उत्तर पश्चिम में है तो उन चित्रामन में अपने को उन चढ़ती सीढ़ियों के, दक्षिण में अपने को रंग महल के नजारे नजर आए, उनके साथ हास विलास करते धनी संत सखियों के स्वरूप नजर आए। तो एक एक गुर्ज की कैसे सुंदर जगमगाहट। अब इन गुर्जों के बीच में हजार हास मोहलाते।
हजार हांस मोहलातों की शोभा हुई। पांचवों छठी चांदनी की हजार हांस मोहलाते। ईजो कृतवाई मोहल चांदनी, बीच मोहल गुर्ज हजार, जोत बीच आसमान की मावत नहीं छलकार। अब इन हजार हांस मोहलाते प्रत्येक मोहल की भीतर की तरफ भी और बाहर वनों की तरफ भी बड़े दरवाजे, उनके चबूतरे, ऊपरा ऊपर चौरस बुर्ज की माफक, ऊपर इनकी कलश ध्वजा पताका, और जो गुर्जों के जो त्रिपोलिया की गुर्जाएं हैं उनकी चांदनी पर सुंदर बैठक, इनकी जो झिलमिलाहट है, इनका जो प्रकाश है आसमान तक जाता हुआ। श्री रंग महल की चांदनी पे वर्णन आ जाता है कि आपको रंग महल की चांदनी एक साथ देखनी है तो नजर आसमान की ओर कीजिए। तो यहाँ भी रूह अगर चाहती है कि मुझे एक साथ पुखराज की चांदनी के दर्शन करने हैं तो नजर आसमान की ओर कीजिए। देखिए ठीक बीचों बीच अपने को आकाशी महल नजर आ रहा है, स्वर्णिम आभा में झिलमिलाता आकाशी महल, और आकाशी महल को घेर के बेशुमार बाग बगीचे, नहरें, चबच्चे, अपरंपार नहरें, चबच्चे, कई फूलों के बगीचे, कहीं धूप खिली है, कहीं मेवों के, कहीं सफेद रंग के हैं, कहीं अनंत रंगों के। फिर घेर कर किनार पर हजार हांस मोहलाते, चारों दिशाओं के दरवाजे। अब फिर दरवाजों के आगे देखिए तो पश्चिम उत्तर दरवाजे के आगे उतरती वो विशाल घाटी की सीढ़ियां, पूर्व दिशा में वो जल की चार धाराएं, आगे और नजर करें तो सोलह धाराएं, फिर जमुना जी का प्रकटन, और दक्षिण दिशा में वो नहर दक्षिण दिशा की, आगे रंग महल की ओर नजर जाती हुई, तो कितना प्यारा समा कि इनकी जोत आसमान तक झिलमिलाती है। एजो गिरदवाई माहौल चांदनी, बीच माहौल गुर्ज हजार, जोत बीच आसमान की मावत नहीं छलकार। पुखराज की चांदनी पर दो दो महलों के बीच में कुल एक हजार गुर्ज आए हैं। यहाँ महल शायद गलती से प्रिंट हो गया, दो दो गुर्जों के बीच में, बीच मॉल गुर्ज हजार, हजार जो गुर्ज हैं दो गुर्जों के बीच में हजार हांस मोहलाते आई हैं। हाँ नहीं, महाराज जी ने इसको इस तरह से दिया है कि दो महलों के बीच में, इन्होंने हमारी नजर दूसरी तरफ करी है, ये देखिए बिल्कुल सही लिखा हुआ है, नजर दूसरी तरफ करी है। एक मैं नक्शा निकाल रही हूँ, ये देखिए। अभी तक हम देख रहे थे, वर्णन कर रहे थे कि दो गुर्ज के बीच में माहौल। अब महाराज जी कह रहे हैं दो मोहलों के बीच में गुर्ज, ये माहौल, ये महल और इसके बीच में ये हजार गुर्ज, है ना। हम पहले क्या देख रहे थे, हजार गुर्जों के बीच में हजार मोहलाते। अब हजार मोहलातों के बीच में हजार गुर्ज, दोनों तरफ से शोभा देखें हम। ये अति बड़े माहौल किनारे और कंगूरे अति शोभे, शोभा इन माहौल की जुबा कहाँ करसी सिफत। पुखराज की चांदनी के किनारे पर अति बड़े हजार हांस महल आए हैं। पांच भूम छठी चांदनी, एक एक भूम में रंग महल की पांच भूमि समाती हुई। तो ऊंचाई को महसूस करे, अत्यंत ऊंचाई किनार पर, और चारों दिशाओं के दरवाजे तो और भी ऊंचे होते हुए, और इनके महलों पर द्वारों पर मेहराबे कंगूरे हैं, उनका शोभा का वर्णन कैसे हो। अब ये शोभा अपने को कंगूरे और गुर्जों की शोभा, माता देहोरी की शोभा रंगमहल में अच्छे से बताती है। अब जब हम इनकी चांदनी पर आए, ये देखिए चांदनी पर आए, ये बड़े दरवाजों पर चबूतरे, फिर ये जो हजार हांस के बड़े महल बड़े दरवाजे आए हैं उन पे चबूतरे, देहोरियां, फिर कलश ध्वजा पताका, और बाकी जगह ये देखो कांगरी चल रही है, और बीच बीच में कंगूरे आएंगे। कंगूरे देखो, एक बड़ी देहोरी हो गई, सबसे बड़ा जो अपन जैसे रंगमहल की तरफ से देखें कि एक बड़ी देहोरी तो हो गई गुर्ज के ऊपर, फिर जो मंदिरों के ऊपर देहोरी आती है वो थोड़ी छोटी आ जाती है, और ये जो कंगूरे होते हैं वो और भी छोटा स्वरूप। तो यानी ये सबसे बड़ी देहोरी, ये उनसे ये छोटी देहोरी, और इसी का एक छोटा स्वरूप वो होता है कंगूरे। तो इन कांगरी के बीच में लाल रंग की मानिक, लाल मानिक की सुंदर कांगरी, और बीच बीच में जैसे यहाँ पर अपनी चार मोहल आते हैं, तो एक मोहल से दूसरे मोहल के बीच में अपने को कंगूरे भी मिलते हुए। जैसे रंग महल में एक दहलान से दूसरे दहलान में जो पाखी की दीवार आई है उस पे कंगूरा आया, तो वो कंगूरे भी अपने को मिलते हुए। तो चांदनी पर बड़ी बड़ी देहोरियां जो चारों दिशाओं के दरवाजे पर आई हैं वो देहोरियां हो गई आठ। फिर जो हजार हांस महल आए, नौ सौ छियानवे हांस रह गए, उन पे सब में दरवाजे आए हैं, उन दरवाजे के दाएं बाएं चबूतरे हैं तो उन पर भी देहोरियां। तो घेर कर बाहर की तरफ से भीतर की तरफ से छोटी बड़ी अपनी हजार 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 दरवाजे और दो दो हजार ये चौखटे गुर्जों पर चौखटी यानी चौरस देहोरियां आई हैं। और फिर भीतर की तरफ और बाहर की तरफ कंगूरे भी आए हैं जो बिल्कुल उन देहोरियों का छोटा स्वरूप।
ये अति बड़े माहौल किनारे और कंगूरे अति शोभित, शोभा इन माहौल की जुबा कहाँ करसी सिफत। पुखराज की किनारे, पुखराज की चांदनी का किनारा हो गया ना, बिल्कुल किनारे पे 400 कोस में। पुखराज की चांदनी के किनारे अति बड़े हजार हांस महल आए हैं। इन महलों के द्वारों पर चांदनी पर मेहराबे हैं, कंगूरे हैं। इन महलों की शोभा का वर्णन कैसे करें। और फिर यहाँ से जो छज्जा निकलता है, उन छज्जे ने मिलान कर लिया है महावन से। चारों दिशाओं के दरवाजों की जगह छोड़कर बाकी जगह महावन से एक रूप मिलान हो गया है। यहाँ से महावन ऊपर आ रहा है, भूम दर भूम, भूम दर दो, और यहाँ पे मिलान हो रहा है। ये जो जगह है दक्षिण दिशा वाली नहर की, यहाँ पर मिलान नहीं होगा, इन सीढ़ियों की तरफ मिलान नहीं होगा और इधर मिलान नहीं होगा। यानी जो चारों दिशाओं के दरवाजे है ना, उनके सामने मिलान नहीं होगा, बाकी जगह पूरा महावन आके पुखराज से मिलान कर लेगा। हो जोए इन पहाड़ से सो पीछे कहूँ सिफत, बड़े मोहल पर मोहल जो एक खूबी आकाश में अतन। पुखराजी ताल का वर्णन आकाशी महल के बाद किया जाएगा। हजार हांस के महल बड़े हैं, परंतु इससे भी बड़े आकाशी महल हैं जिनकी शोभा तो आकाश तक जा रही है। वो जोई अर्थात वो जोई से अपन होश कोसर की ओर नहीं जाए, यानी यहाँ से जमुना जी का प्रकटन, वो एक बड़ा होश जैसे ना बहुत बड़ा जल का एक विशाल कुंड है, यहाँ से जमुना जी का प्रकटन है। पहले महाराज जी ने बता दिया कि पुखराजी ताल जमुना जी का उद्गम स्थल, यानी जमुना जी के प्रकटन का जो मूल स्थल है वो ये है। तो होजोई यानी पुखराजी ताल की आकाश हजार हांस महलातों का वर्णन किया। पुखराजी ताल का वर्णन बाद में करेंगे, पहले हम आएंगे आकाशी महल में। हजार हांस महल बड़े हैं, लेकिन आकाशी महल तो और भी बड़े हैं। हजार हांस महल तो पांच भूम छठी चांदनी, और ये तो हजार भूम गए हैं, मानो आसमान से मिलने की चाह रखते हैं, तो और भी ऊंचे हैं। कल से फिर अपना आकाशी महल शुरू होगा, यही चौपाई दोहराते हैं, टाइम भी हो गया है। वो जोए इन पहाड़ से सो पीछे कहूँ सिफत, बड़े मोहल पर मोहल जो एक खूबी आकाश में अतंत, एक खूबी आकाश में अतंत। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। एक बार अभी टाइम है, मैं पिक्चर्स वापस दिखा देती हूँ जो यहाँ पर दिखाई हैं। पहले तो हमने ये चार, ये दुनियावी पिक्चर है, लेकिन
ये ये वाला बहुत अच्छा है सीढ़ी का।
हम्म।
मैं तभी लिख देखा जैसे मैंने कहा एक इसमें और है ना हॉर्स।